Hello and welcome to books wale bhaiya। आज एक स्पेशल खास किताब लेकर आया हूँ, एक thriller जो कि लिखा है anandranganathan जी ने। जी हाँ, इस बुक का नाम है souffle by Anand Ranganathan. Anand Ranganathan ji एक जानी मानी हस्ती है, ये जे एन यू में प्रोफेसर हैं और नेशनलिज्म, पब्लिक पॉलिसी और ऐसे कई मैटर्स पर अपनी बेबाक राय के लिए जाने जाते हैं और अपने बेबाक राय, अपने नज़रिए और एक बहुत ही वेल आर्टिकुलेटेड मैनर में वो अपनी बात रखते हैं। तो बहरहाल, लेकिन इस ये ये नॉवल अब it's not about nationalism और it's not about politics और public policy, this is a thriller. ये एक thriller नॉवल है, एक murdermystery है जिसे हम कहते हैं who done it या कातिल कौन। और uh, मैंने ये बुक अभी रिसेंटली ख़त्म करी है और uh, मेरे को अनडाउटेडली बुक बहुत पसंद आई है। और जैसा मैंने मेरे अगर आपने पिछले कुछ वीडियोस देखे ऑन थ्रिलर्स, तो मैं हमेशा thriller नॉवेल्स के बारे में दो बात कहता हूँ कि अगर आप murdermystery ऐसा कुछ आ, लिख रहे हैं तो उसके लिए दो पैरामीटर्स मेरे हिसाब से ज़रूरी होते हैं। एक तो कि नॉवल बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब आप murdermystery पढ़ते हैं तो आपको इंटरेस्ट ये जानने में होता है कि किसने मर्डर करा है। और anandranganathan जी ने सिर्फ एक सौ अस्सी ऑड पेजेस में ये बुक लिखी है, जैसे आप देख सकते हैं it's a small book. तो उन्होंने बिल्कुल सही पेस पर इस इस बुक को लिखा है, जो ना बहुत ज़्यादा डिटेल्स करके आपको बोर कर देगी और ना ही बहुत ही आपको लगेगा कि वो सिर्फ दौड़ा रहे हैं और आ, कहानी तो कहीं ठीक से चल नहीं रही है। दूसरी चीज़, जी हाँ, मैंने बहुत मिस्ट्री नॉवेल्स पढ़े हैं, कुछ कुछ मैं क्लेम कर सकता हूँ कि ऑथर्स को लिखने का मैं तरीका थोड़ा थोड़ा सा समझने लगा हूँ, लेकिन anandranganathan जी ने मेरी सारी सोच को मिट्टी में मिला दिया, क्योंकि मैं डिस्पाइट अपना एक्सपीरियंस और अपना कॉन्फिडेंस की मैंने पढ़े हैं, मैं नहीं गेस कर पाया कि असली कातिल कौन होगा। और ये मेरा ज़रूर दावा है, इसलिए मुझे बुक बहुत पसंद भी आई है कि आ, उन्होंने इस तरह से लिखा है कि वो आपको थोड़ा थोड़ा अलग तरह से सोचने को फोर्स करेंगे, सोचने में मजबूर करेंगे कि ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, एंड एंड में वो आपको गलत साबित कर देंगे। तो इसलिए मैं कहूँगा मैं इस बुक को स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि हाँ, बहुत ही मुश्किल है कि कोई बिल्कुल सही से with proper logic and reasoning guess कर पाए कि मर्डरर कौन होगा। तो खैर, बहरहाल स्टोरी पे आते हैं। तो स्टोरी एक बिजनेस टाइकून की है जिनका नाम है मिहिर कोठारी, और एक दिन ये एक souffle खाते हैं जो एक एक स्वीट डिश होती है, and he dies on the spot. जो बहुत प्रीमियम होटल में वो souffle खाते हैं, and he dies on the spot because souffle में साइनाइड था। और शक की सुई गिरती है वहाँ के फेमस, या मैं कहूँगा ultra famous chef Rajiv Mehra पे, क्योंकि उन्होंने ही उनके लिए खाना बनाया था। और राजीव मेहरा जी खुद अपने आप में इस नॉवल के हिसाब से एक जानी मानी हस्ती हैं और ये बहुत well known five star Michelin star chef जिसे कहते हैं वो है। तो बहरहाल नॉवल काफ़ी फिर प्रोसीड करता है और ये डिसाइड होता है कि राजीव मेहरा ही किलर हैं और उनको मौत की सज़ा दी जाती है।
डिस्पाइट the fact कि सच ये है कि राजीव मेहरा किलर नहीं है, लेकिन राजीव मेहरा जी उसको अपना भाग्य मान लेते हैं और समझते हैं कि शायद यही मेरी डेस्टिनी थी, और वो अपनी उस उस सेंटेंस को एक्सेप्ट करते हैं। और जब उनको फांसी के लिए जाया जाने लगा होता है तो भाग्यवश कुछ टर्न ऑफ इवेंट्स ऐसे होते हैं कि वो बच जाते हैं, बिना कुछ किए वो गाड़ी से निकलते हैं और भाग जाते हैं। और ओवर टाइम उनको रियलाइज होता है कि मेरे को अपनी इनोसेंस को प्रूव करना है क्योंकि मैं तो कातिल नहीं हूँ। सिर्फ इंटरेस्टिंगली सिर्फ एक ही मर्डर नहीं होता जो मिहिर कोठारी का जो बिजनेस टाइकून है, एक स्पेट ऑफ मर्डर्स फॉलो होता है, एक कई एक से ज्यादा मर्डर होते हैं। ये आप स्टिल समझ जाएंगे इजीली कि आ, करने वाला तो शायद एक ही, शायद शायद मैं कहूँगा एक ही शख्स है, लेकिन वो कौन है, क्यों है, उसका मोटिव क्या है, और ये आपको आप समझ लीजिए बिल्कुल नॉवल के एंड में पता चलेगा। और वहाँ भी जो आप एंड में भी जो आप शुरू में समझेंगे वैसा नहीं होगा। I think इस चीज़ के लिए मैं पूरा पूरा क्रेडिट दूंगा आनंद जी को कि उन्होंने काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स करके आपको बिल्कुल एंड तक वो सही बात पर पहुंचाते हैं कि वास्तव में आ, कहानी क्या है। एंड ऑब्वियसली आनंद जी को मैं काफ़ी टाइम से फॉलो करता हूं, बट ये नॉवल पढ़ के ऐसा नहीं लगा, उन्होंने पहले कुछ बुक्स लिखी हैं लेकिन ये नॉवल पढ़ के मुझे ऐसा नहीं लगा कि वो मिस्ट्री को पहली बार लिख रहे हैं। ये कहीं से भी एक ऐसे ऑथर का काम नहीं लग रहा जिन्होंने एक सस्पेंस नॉवल, मिस्ट्री नॉवल पहली बार लिखा है। एक बहुत ही एक्सपीरियंस पर्सन का आ, मुझे काम लगता है। मेरे थोड़ी सी हैरानी की बात है कि ये उनका आ, पहला मिस्ट्री नॉवल है। एंड इसको पढ़ने के बाद मैं यही कहूंगा कि मैं चाहता हूं कि वो और मिस्ट्री नॉवेल्स लिखें इसी तरह के। One eighty odd pages, it will take just three four hours, four hours maximum of your time. A very good read. Articulation के लिए वो जाने जाते हैं, बहुत अच्छे मैनर में, टोन में उन्होंने नॉवल लिखा है, लेकिन कहीं पे उन्होंने एक ओवरफ्लो नहीं करा है। आप बहुत ईजिली uh, इसको पढ़ सकते हैं, ऐसी इंग्लिश नहीं है कि आपको समझ नहीं आएगा। All in all I really enjoy reading this book. आप ज़रूर पढ़िए एंड मेरा दावा है कि आनंद जी आपको गलत साबित करके रहेंगे, क्योंकि अक्सर नॉवेल्स में हम सोचने लगते हैं कि कौन मर्डर होगा, उसका क्या मोटिव होगा, एंड I am sure आप इसको गेस नहीं कर पाएंगे। So Souffle by Anand Ranganathan ji, I strongly recommend to all of you. This is it. Thank you video देखने के लिए। अगेन नॉवल को जरूर पढ़िए, मेरे साथ आपका जो फीडबैक है नॉवल का वो शेयर कीजिए। मेरे को लिखिए read with eighty at Gmail dot com पे। आप मेरे से फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। Thank you.